हेलो गाइस, welcome back. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में, एक नए ट्रैफिक सोर्स के साथ और एक नए backlink सोर्स के साथ। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक नई साइट बताऊंगा जहां से आप लोग अनलिमिटेड backlinks क्रिएट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा डीएपीए है, स्पैम स्कोर वगैरह बिल्कुल जीरो है, काफ़ी सेफ साइट है और एक इंडियन ट्रैफिक सोर्स भी है। अगर आप इंडियन कंटेंट पर अपना ब्लॉग या वेबसाइट आपने बना रखी है, डेफिनेटली आप लोग यहाँ से ट्रैफिक भी ले सकते हैं और अपनी साइट के लिए backlink भी बना सकते हैं। तो अगर आप इसी प्रकार का कंटेंट देखना चाहते हैं, आपने अपनी साइट बना रखी है, ब्लॉग बना रखा है, आप उसको ग्रो करना चाहते हैं, तो इस चैनल पर स्पेशली मैं आपको यही बताता हूँ कि कैसे आपको अपने साइट या ब्लॉग पर ट्रैफिक लेके आना है, कैसे उसकी ऑर्गेनिकली रैंकिंग को अप करना है, कैसे उसकी रैंकिंग को बढ़ाना है, कैसे backlinks वगैरह बनाने हैं। तो इसके लिए आप चैनल को फॉलो कर सकते हैं। डायरेक्टली लेके चलता हूं मैं आज की साइट पर और उसके कुछ स्टैट्स मैं आपको चेक करवाऊंगा। सबसे पहले देख लेते हैं कि साइट कौन सी है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप साइट देख सकते हैं, ये वो साइट है और ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरह है। यहाँ पर आप किसी भी कैटेगरी के कंटेंट को शेयर कर सकते हैं। आप एक ब्लॉग पोस्ट के रूप में टेक्स्ट की फॉर्म में भी कंटेंट को शेयर कर सकते हैं, वीडियो की फॉर्म में शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग फोटो की फॉर्म में भी कंटेंट को शेयर कर सकते हैं। इस साइट का नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस साइट का नाम है फुजिया डॉट कॉम। इसका यूआरएल भी आप देख सकते हैं, फुजिया डॉट कॉम। तो इसी साइट पे आपको आ जाना है। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर अकाउंट बनाने की। तो यहाँ पर आपको एक साइन अप का बटन दिखेगा, इस पर आपने क्लिक कर देना है और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं एक साइन अप का बटन आपको फिर से दिखेगा। इसके अलावा आप लोग फेसबुक से साइन अप कर सकते हैं डायरेक्टली, या फिर आप लोग यहाँ पर गूगल से भी साइन अप कर सकते हैं। अगर आप मैनुअली करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको अपना ईमेल देना है, यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करना है और साइन अप पे क्लिक कर देना है। ऐसा करते ही आपके ईमेल पर वेरिफिकेशन लिंक भेजा जाएगा, उस पर क्लिक करते ही आपका ईमेल वेरीफाई हो जाएगा और आपका अकाउंट बन जाएगा। अकाउंट बनाना बहुत ही सिंपल है, इजीली आप लोग यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अकाउंट बना लेने के बाद आपका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मास्टर क्लास और ये आपकी प्रोफाइल का आइकन आपको शो होगा, जिसके अंदर काफी सारे ऑप्शंस मिलेंगे आपको। हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है माई फुजिया लॉन्च, ओके। इसके अलावा my profile, edit my profile, edit my profile में जाकर के आप प्रोफाइल backlink भी क्रिएट कर सकते हैं। बायो में आप अपना लिंक दे सकते हैं साइट का, जो कि काफी पावरफुल लिंक माना जाता है। इसके अलावा सिंपली आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर माई फुजिया लॉन्ग ये जो लिखा हुआ है इस पर आपने क्लिक कर देना है। तो यहीं पर आपको अपना कंटेंट पोस्ट करने की यहाँ पर फैसिलिटी मिलेगी। चलिएगा उससे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ डीएपीए चेकर में यहाँ पर इस साइट के कुछ स्टैट्स। तो यहाँ पर मैंने यूआरएल पेस्ट कर दिया है, आप यूआरएल भी देख सकते हैं फुजिया डॉट कॉम। Then इस पर टिक करेंगे I am not a robot और इसके बाद यहाँ पर चेक चेक पे क्लिक करेंगे। डेफिनेटली किसी भी साइट का डीएपीए और स्पैम स्कोर चेक करना चाहिए अगर आप वहाँ पर backlink बनाना चाहते हैं। तो इसका डीएपीए बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका डीए थर्टी सिक्स है और पीए फोर्टी एट है। इसके अलावा इसकी टोटल backlink फाइव थाउजेंड है और स्पैम स्कोर इसका जीरो है और ये एक इंडियन साइट है। अगर देखा जाए तो ये साइट बहुत पुरानी है, बीस साल से भी ज़्यादा ये पुरानी साइट है। तो अगर आप यहाँ से अपने लिए backlink बनाते हैं तो आपकी साइट की अथॉरिटी पर बहुत ही अच्छा यहाँ पर इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो अब चलते हैं वापस साइट पर और देखते हैं माई लॉन्च पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। और अगर आप इसको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो जो लोगों ने कंटेंट यहाँ पर पोस्ट किया वो आप यहाँ पर देख पाएंगे।
एक चीज़ यहाँ पर देख सकते हैं, ये कोई बग है या फिर कोई ग्लिच हो सकता है। यहाँ पर लगभग सभी पोस्टों के व्यूज यहाँ पर 50 या 52 ही यहाँ पर शो कर रहा है, आप देख सकते हैं। मैंने खुद यहाँ पर कुछ पोस्टें की है और उन पर ये इसी प्रकार के व्यूज शो करता है, 50 या 52, ठीक है। तो ये कोई ग्लिच या बग हो सकता है इस साइट पर अभी के समय में, हो सकता है कि ये आगे चल के फिक्स हो जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप किसी भी कैटेगरी के कंटेंट को यहाँ पोस्ट कर सकते हैं, इमेज, वीडियो और टेक्स्ट की फॉर्म में पोस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर blog, virtual events, channels, quiz, e books वगैरह काफ़ी अच्छे ऑप्शंस है जिसके थ्रू आप और भी ट्रैफिक यहाँ से गेन कर सकते हैं। बात करते हैं कि हम यहाँ पर पोस्ट कैसे कर सकते हैं, ट्रैफिक कैसे ले सकते हैं या backlink कैसे बना सकते हैं। इसके लिए आप जो भी आपकी साइट है, फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर एक साइट है, अगर आप अपनी इस साइट पर ट्रैफिक लेना चाहते हैं तो जो भी आपका साइट का कंटेंट है उसके अराउंड आपको एक आर्टिकल लिखना होगा। या तो आप खुद लिख सकते हैं आर्टिकल या फिर आप लोग पी एल आर आर्टिकल का यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आप लोग जाइएगा गूगल में और गूगल में आपको सर्च करना है पी एल आर आर्टिकल्स। जैसे आप P L R article search करोगे तो यहाँ पर काफ़ी सारी साइट्स आपको मिल जाएंगी। इनमें से किसी भी साइट पे जाकर के आप लोग यहाँ से कोई भी आर्टिकल यूज कर सकते हैं। सिंपली जिस भी कीवर्ड पर आपको आर्टिकल चाहिए वो आपने सर्च करना है और आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे और उनमें से किसी भी आर्टिकल को आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। आ, इनमें से कुछ अच्छी साइट हैं जैसे कि P L R P L R dot com, इसके अलावा यहाँ पर killer P L R article dot com, इस साइट का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा इसी साइट का इस्तेमाल करता हूँ। इस साइट का नाम है ई जाइन आर्टिकल्स। तो यहाँ पर उदाहरण के तौर पर अपन समझ लेते हैं कि मान लो कि मैं यहाँ पर बेस्ट गुडर सनग्लासेज इस पर ट्रैफिक लेना चाहता हूँ या फिर इसके लिए backlink बनाना चाहता हूँ, तो हमें सनग्लासेज से रिलेटेड कोई आर्टिकल चाहिए होगा। अब यहाँ पर जाएंगे और सर्च बार में हम यहाँ पर सनग्लासेज लिखेंगे और इसको यहाँ पर सर्च करेंगे। ओके, तो जैसे हमने सनग्लासेज लिख के सर्च किया तो यहाँ पर लगभग 12,000 आर्टिकल्स हमारे सामने हैं। इनमें से किसी भी आर्टिकल को आप कॉपी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला जो आर्टिकल है इसको मैं नई टैब में ओपन करता हूँ। ये पी एल आर आर्टिकल्स होते हैं, यानी कि प्राइवेट लेबल राइट। इनका आप मार्केटिंग के लिए या फिर रीयूज आप कर सकते हैं, यहाँ पर अलाउड होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी साइट पे सिर्फ यही आर्टिकल पोस्ट करें तो फिर आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी इन आर्टिकल्स को और भी बहुत सारे लोगों ने यूज किया होता है। आप आर्टिकल की लेंथ देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा आर्टिकल है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका ये जो टाइटल है इसको हम यहाँ से कॉपी करेंगे और वापस जाएंगे फुजिया वाली साइट पे और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको क्रिएट पोस्ट, इस पे आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पर तीन ऑप्शन है, मैं यहाँ पर टेक्स्ट पोस्ट करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपना टाइटल पेस्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप छोटा सा कैप्शन दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पहला पैराग्राफ कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करूंगा। याद रखिएगा कि अगर आप ई जाइन आर्टिकल से कॉपी करते हैं कंटेंट तो हर बार उनका लिंक आएगा, आप उसको हटा भी सकते हैं। ओके, उसके बाद सिंपली आपको करना क्या है कि ये जो पूरा आर्टिकल है इसको आप यहाँ से कॉपी करोगे और सिंपली ये जो ऑप्शन है राइट योर पोस्ट हेयर, यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। आप देख सकते हैं आपका पूरा आर्टिकल यहाँ पर पेस्ट हो चुका है इस प्रकार से। अब आपको अपनी साइट पर चले जाना है और जिस भी आर्टिकल पर आप ट्रैफिक लेना चाहते हैं या backlink बनाना चाहते हैं उसका लिंक आप यहाँ से कॉपी करोगे। वापस जाएंगे हम अपनी पोस्ट पर, जैसे कि यहाँ पर सनग्लासेज लिखा हुआ है इसको हम सिलेक्ट करेंगे, लिंक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना लिंक पेस्ट करके एंटर प्रेस करेंगे। तो इसके अंदर हमारा लिंक लग चुका है और ये जो लिंक है हमारे लिए backlink का काम करेगा। इसके अलावा कहीं पर भी आप लिंक लगा सकते हैं। ओके, किसी भी जगह पर, जैसे कि यहाँ पर भी सनग्लासेज लिखा हुआ है तो यहाँ पे लिंक लगा सकते हैं। डायरेक्टली आप लोग call to action button create करके, यानी कि नीचे आप बेस्ट गुडर सनग्लासेज लिख के उसके अंदर आप लिंक लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपको कुछ टैग्स लगाने होंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे नीचे लिखा हुआ है कि क्या ये कंटेंट ओरिजिनल है, आपके द्वारा क्रिएट किया गया, तो हम यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम ई जाइन आर्टिकल का या फिर जिस भी ऑथर ने ये आर्टिकल लिखा है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस ऑथर ने आर्टिकल लिखा है, तो हम इसका नाम यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। ओके, अब यहाँ पर पोस्ट करने का ऑप्शन हमारे पास है। इसके अलावा अगर आपको इमेज वगैरह लगाना चाहते हैं तो वो लगा सकते हैं। सबसे ऊपर ही ऊपर कैटेगरी आपको सिलेक्ट करनी है तो इस पर क्लिक करके आप कैटेगरी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद बिल्कुल नीचे आ जाना आपने और ये जो पोस्ट का बटन है इस पर आपने क्लिक कर देना है। अब आपको कुछ देर यहाँ पर वेट करना है, आपका आर्टिकल यहाँ पर पोस्ट हो रहा है। एंड बूम गाइज, आप देख सकते हैं the post has been published successfully. आपकी ये जो पोस्ट है वो यहाँ पर पब्लिश हो चुकी है और आप इसको यहाँ पर टेक्स्ट में जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली हमने यहाँ पर आर्टिकल अभी भी पोस्ट किया है, इस पे भी 50 व्यूज दिखा रहा है। ये कोई ग्लिच या कोई साइट का बग हो सकता है। इसको हम यहाँ पर ओपन करेंगे तो ये वो आर्टिकल है जो अभी अभी हमने यहाँ पर पोस्ट किया है। आप देख सकते हैं वो टाइटल और ये पूरा आर्टिकल है। तो इसी प्रकार से आप लोग यहाँ पर अपना आर्टिकल शेयर करके बिल्कुल फ्री में अपने साइट या फिर अपनी पोस्ट पर ट्रैफिक भी ले सकते हैं और साथ ही साथ आप लोग यहाँ पर अनलिमिटेड backlinks क्रिएट कर सकते हैं। आप जितने ज़्यादा यहाँ पर पोस्टें क्रिएट करेंगे और उनके अंदर मल्टीपल आप लिंक्स लगा सकते हैं तो आप अपनी साइट के लिए काफ़ी अच्छी और पावरफुल अथॉरिटी यहाँ पर बिल्ड कर सकते हैं। सो गाइज, I hope आज की इस वीडियो में जो मैंने आपके साथ एक ट्रैफिक सोर्स या फिर backlink सोर्स शेयर किया है डेफिनेटली आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आपका कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कोई चीज़ आपको समझ में ना आए तो आप लोग डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं। इसी प्रकार की वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। अब मुझे दीजिए इजाजत, मैं जल्द ही मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नए ट्रैफिक सोर्स के साथ। Thanks for watching, have a nice day.